सभी को नमस्कार। आज हम जय के मुहावरे कर रहे हैं। इसमें पहला है जले पर नमक छिड़कना। इसका तात्पर्य है दुखी दिल को और दुखाना। इसका मुहावरे में प्रयोग कर रहे हैं, वह बेचारा परीक्षा में फेल होने के कारण पहले से ही दुखी है, तुम उसे डांट कर क्यों जले पर नमक छिड़क रहे हो। यह हो गया इसका मुहावरे में प्रयोग। उसके बाद मुहावरा है जंगल में मंगल। इसका तात्पर्य है निर्जन स्थान में भी आनंद। साधुओं की संगति तो जंगल में मंगल कर देती है। नेक्स्ट मुहावरा है जहर का घूंट पीना, यानी अपमान को चुपचाप सहना। पिताजी ने सबके सामने जब हरीश को फटकारा तो वह बेचारा जहर का घूंट पीकर रह गया। नेक्स्ट मुहावरा है जली कटी सुनाना, यानी सच्ची किंतु कड़वी बातें कहना। जब मोहन ने अपने घरेलू झगड़े का नाम लिया तो मैंने भी उसे खूब जली कटी सुनाई। नेक्स्ट मुहावरा है जान हथेली पर रखना, बलिदान के लिए तैयार रहना। बलिदान के लिए तैयार रहना। मुहावरे में प्रयोग करेंगे, सरदार भगत सिंह ने जान हथेली पर रखकर ही अंग्रेजों से टक्कर ली थी। नेक्स्ट मुहावरा है जमीन पर पांव ना रखना, यानी फूला ना समाना। राजेश जब से परीक्षा में प्रथम आया है तब से जमीन पर पांव नहीं रखता है। नेक्स्ट मुहावरा है जहर उगलना, यानी ईर्ष्या के कारण निंदा करना। प्रवीण मेरी उन्नति सहन नहीं कर सकता, इसलिए जब देखो वह मेरे विरुद्ध जहर उगलता रहता है। नेक्स्ट मुहावरा है जान के लाले पड़ना, यानी जान खतरे में पड़ना। पाकिस्तानी आतंकवादियों के कारण कश्मीर के लोगों को जान के लाले पड़े हुए हैं। नेक्स्ट है जूतियां चटकाना, यानी मारा मारा फिरना। आजकल लाखों शिक्षित युवक नौकरी के लिए जूतियां चटकाते फिरते हैं। नेक्स्ट मुहावरा है दया से द्रवित होना, जी भराना। इसका प्रयोग है भूकंप से पीड़ित व्यक्तियों की दुर्दशा देखकर मेरा जी भर आया। नेक्स्ट मुहावरा है जी चुराना, यानी बचने का यत्न करना। यदि तुम वाक्य में प्रयोग है, यदि तुम पढ़ाई से जी चुराओगे तो बड़े आदमी कैसे बनोगे।